पूरी दुनिया में इसराइली सेना अपनी मौडन सेन ने टेकनोलोजी के लिए जानी जाती है लेकिन उसके बावजूद मिडली इस्ट में वो चारो तरफ से घिर चुकी है और इस कड़ी में इरान और हिजबुला ऐसे दो किरदार हैं जो इसराइल के अस्तित्व के लिए खत्रा बनते जा रहे हैं हाला कि हिजबुला इसराइल की ताकत से भली भाती वाकिफ है लेकिन इसके बावजूद हिजबुला के प्रमुक हसन नसरल्ला डंके की चोट पर कह रहे हैं कि अगर इसराइल के टैंक लेबनान में घुसे तो उनका नामों निशान मिट जाएगा और नसरल्ला के इस बयान से एक सवाल खड़ा हुआ है वो ये कि अगर इसराइल लेबनान पर हमला करता है तो क्या हिजबुला के पास वो मौडन हत्यार हैं जिन से वो इसराइल को हरा सकता है तो आपको बता दे कि कुवेट के न्यूस पेपर अलजरीदा ने अपनी एक रिपोर्ट में एक बड़ा खुला सा किया है अलजरीदा का कहना है कि इरान की कुद्स फोर्स ने हिजबुला समेत मिडल इस्ट में अपने प्रॉक्सी संगटनों को इलेक्ट्रो मैगनेटिक ओर्डिनेंस यानी इलेक्ट्रो मैगनेटिक बम सप्लाई किये हैं जिन से इस्राइल के लिए बचना नामुम्किन हो जाएगा और अगर ये बात सच होती है तो इस्राइल के लिए ये परमाणू खत्रे के बराबर हो सकता है लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर इलेक्ट्रो मैगनेटिक ओर्डिनेंस या बम होते क्या है तो आपको बता दे कि ये एक ऐसा हत्यार या विस्फोटक है जो इसराइल के संचार तंत्र और रेडार को बंद कर सकता है और इसको लेकर डिफेंस इंडस्ट्री के लिए सेन तकनीक विक्सित करने वाली एसगार्ड सिस्टम के सीईओ रौटेम मेटैल ने ये जानकारी दी है और इस इलेक्ट्रोनिक ओर्डिनेंस को लेकर रौटेम ने अलजरीदा से कहा कि कलतना करें कि जिस इमारत में आप रहते हैं उसमें बिजली गिरती है बिजली की छड या एंटीना पर नहीं बलकि पूरी इमारत पर जिससे सभी बिजली के पैनल, वाटर हीटर, पानी और बिजली के सिस्टम, घरे लूप करन, कम्प्यूटर, टेलिविजन सिस्टम और यहां तक की जीवन रक्षक मेडिकल प्रणाली भी काम करना बंद कर देती है यह बिजली की कटोती की तरह है, लेकिन इस मामले में सिस्टम अंदर से भी जल सकते हैं, जैसे की बिजली का शौर्ट सरकिट होता है प्रोटम ने अपने बयान में आगे कहा कि इलेक्ट्रो मैगनेटिक ओर्डिनेंस का सबसे ज्यादा खत्रा सेन अड़ो, रन्नीटिक ठिकानो, दिसैलिनेशन सिस्टम और इसराइल के पावर ग्रिड पर है हालकि ये ठीक-ठा कहना असंभव है क्योंकि इतिहास में अभी तक ऐसे हतियार का इस्तिमाल नहीं हुआ है और इसे बनाने के लिए कोई स्रोत या संदर्ब उपलब्द नहीं है और बड़ी बात यह है कि जब रॉटम से पूछा गया कि ये हतियार किसी इलेक्ट्रिक लहर या पारम पर एक हतियार और रॉकेट की तरह है तो उन्होंने जवाब दिया कि ये कम उचाई पर उड़ने वाला एक ड्रोन हो सकता है ये बिलकुल हूती द्वारा अपग्रेड किये गए समत थ्री ड्रोन की तरह हो सकता है जिसने तैल अवीव में अमेरिकी दूतवास के पास हमला किया था और सिर्फ गन पाउडर के साथ काइनेटिक वार हेड के बजाए ड्रोन के सामने वाले हिस्से पर इलेक्ट्रो मैगनेटिक पल्स को सक्रिय तंत्र को लगाये जा सकता है जो ड्रोन की उड़ान और टार्गेट के संपर्क में आने के बाद सक्रिय हो सकता है आपको बता दे कि हिजबुला को इलेक्ट्रो मैगनेटिक बमों को दे कर इरान अपना एक बड़ा मकसद हासिल करना चाहता है इरान इसराइल के खिलाप दो नए फुरंट खोलना चाहता है अगर इसराइल लेबनान पर आकरमन करता है तो वो गोलन में सीरियाई प्रतिरोधियों को इसराइल के खिलाफ लाम बंद करेगा और इससे गैलीली फ्रंट पर भी एक नया मोर्चा खुल जाएगा और ऐसा करके इरान इसराइल के लिए खत्रा पैदा करना चाहता है हाला कि अलजरीदा का कहना है कि उसे सूत्रों ने बताया कि हिजबुला के पास पहले से ही ऐसे बं और मिसाइले हैं जो इलेक्ट्रो मैगनेटिक हत्यार लेकर जा सकते हैं और इरान की रेवलुशनरी गार्ड फोर्स ने बीते दिनों इन बंओ को हिजबुला को डिलिवर किया है इसके अलावा इरान ने हिजबुला को पहले से ही ऐसे हत्यार दिये हैं जिनका ट्रायल के तौर पर इस्तेमाल हिजबुला इसराइल पर कर रहा है और इसका एक डेटा बैंक भी बन रहा है जिसमें ये जानकारी खटा की जा रही है कि कौन से हत्यार इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को भेज सकते हैं और अगर ये दावे सच हैं तो आने वाला वक्त इसराइल के लिए किसी बड़े खत्रे से कम नहीं है आपको बता दे कि हिजबुला के तरकश में कई तरह के हैवी बम, रॉकेट्स, बैलेस्टिक मिसाइल, एंटी एरक्राफ्ट, एंटी टैंग और एंटी शिप मिसाइले हैं हिजबुला के पास फलक वन और फलक टू अंगाइड़ेड रॉकेट्स है जिनकी रेंज 11 किलोमेटर है हाला कि हिजबुला के कुछ रॉकेट्स एकदम सटीक हमला नहीं करते और इन में 3 किलोमेटर तक की गलती हो सकती है इसको लेकर लिबनानी सेना के रिटायर जनरल और मिलिटरी एनलिस्ट खलील हेलाउर का कहना है कि हिजबुला के पास इरान की बैलेस्टिक मिसाइले हैं जिनका इस्तेमाल होना अभी बाकी है इन में फते 110 जो 162 हमला करने वाली गाइड़ेड मिसाइल है इसकी रेंज 300 किलोमेटर तक है ये तैल अविव और ये रूशलम तक आसानी से पहुँच सकती है वहीं कंट्रोल रिस्क कंसल्टेंसी के एसोसियेट अनलिस्ट दाइना एरागजी का कहना है कि साल 2006 में कथित रूप से हिजबुला के पास 15,000 रोकेट्स थे जबकि अनाधिकरत अधिकारियों के अनुमान ये संकेत देते हैं कि हालिया दिनों में हिजबुला ने इस संख्या में 10 गुना ज्यादा बढ़ोत्री की है बड़ी बात ये है कि हिजबुला के पास रोकेट्स के अलावा हजारों की संख्या में कामी केस ड्रोन है जो बेहद ही कम उचाई पर उडान भर सकते हैं और हाल ही में हिजबुला के दो ड्रोन्स ने इसराइल के तमाम सैन ने अड़ों का वीडियो रिकॉर्ड किया था एक बड़ी चुनौती हो सकते हैं इसके अलावा हिजबुला के पास रूस और चीन की कुछ ऐसी मिसाईले हैं जो एक बार में इसराइल के सभी समुद्री तटो पर अटैक करने के काबिल है पास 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 बार में इसराइल के सकते हैं जो एक बड़ी चुनौती है झाल झाल